आंखों में नींद बहुत है पर सोना नहीं है, यही उम्र है मेरे दोस्त कुछ करने की, इसे खोना नहीं है। तो दोस्तों ये उम्र है कुछ करने की, नई उम्र में बहुत कुछ सीखते हैं हम। तो स्टडी के साथ साथ आप रचनात्मक गतिविधियों में हिस्सा लीजिए, चाहे वो स्पीकिंग है, म्यूज़िक है, तो आप आगे बढ़ेंगे, सफलता मिलेगी आपको। गणतंत्र दिवस के संचालन के दौरान या भाषण में आप महिलाओं के बारे में क्या बोलेंगे, वैसे ये भाषण लिखा है मगर आप इस भाषण की बातें भी ऐड कर सकते हैं। शुरुआत कीजिए भाषण की। अपने नारीत्व की असलियत का ज्ञान हो, नारी को अपने दिव्य गुणों की पहचान हो। आओ संकल्प लें बेटियों के सम्मान का, ताकि हर बेटी सावित्रीबाई फूले जैसी महान हो। आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। सभा में उपस्थित माननीय श्रोताओं का अभिवादन करता हूं। 26 जनवरी का दिन भारतवर्ष के लिए गौरवशाली दिन है, जिस दिन भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्रात्मक गणराज्य बना। 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू होने के बाद देश ने तेजी से विकास किया। इस विकास में नारी शक्ति ने अपनी अहम भूमिका निभाई। महिलाओं में शिक्षा के कारण जागरूकता आई और गणतंत्र भारत के 73 वर्षों में भारत की नारियों ने देश के विकास में अहम योगदान दिया। क्षुधा पिपासा तस्कर बिखेर रही है मुस्कान, भावना ने तेरी बना दिया पति को देव समान। क्षुधा पिपासा तस्कर बिखेर रही है मुस्कान, भावना ने तेरी बना दिया पति को देव समान। ममता शक्ति की तू बानगी, महिमा तेरी अपार, नारी तू नारायणी, करते हैं तुम्हें हृदय से प्रणाम। कोई समय ऐसा था जब बालिकाओं को पढ़ाना पाप समझा जाता था। ऐसे कठिन दौर में भी सावित्रीबाई फूले जैसी नारी ने अपने साहस और स्वाभिमान का परिचय दिया था। 1831 में जन्मी सावित्रीबाई फूले ने कहा था, शिक्षा ही स्त्री का गहना है। खेलों की बात करें तो पीवी सिंधु, साक्षी मलिक, मीराबाई चानू जैसी अनेक बेटियां आए दिन भारत के मस्तक पर गौरव का तिलक लगाती हैं। शीर्ष प्रशासनिक पदों पर आसीन होकर नारी ने अपनी योग्यता का परिचय दिया है। राजनीति, व्यापारिक प्रतिष्ठानों, शिक्षा जगत में आज नारी जाति का दबदबा है। वर्षों तक जिंदा जलती रही तू, फिर भी हर युग में फलती रही तू। संसार में हर किरदार निभाना था तुझे, तो हर परिस्थिति में ढलती रही तू। आज भारतीय नारी ने अपने सम्मान को पाकर दिखाया है। जिसे घर की चार दीवारी तक सीमित रखा जाता था, आज उसने अपनी व्यापकता कायम की है।
20 जुलाई 1942 में शोषित वर्ग की महिलाओं के एक सम्मेलन में बाबा साहब के चिंतन की झलक देखने को मिली थी, जब उन्होंने कहा था, किसी समुदाय की प्रगति महिलाओं की प्रगति से आंकी जाती है। बाबा साहब की इस बात को हम झुठला नहीं सकते। आज जिस जाति समाज की महिलाएं शिक्षित हो रही हैं, वह जाति समाज विकास की ओर अग्रसर हो रहा है। इसलिए नारी की शिक्षा जरूरी है। जगत जननी नारी पुरुष से प्राथमिक है, इसलिए वह हमेशा पूजनीय है। मगर बहन बेटियों के लिए यह बदलाव हमें अंदर से लाना होगा। जीवंत धर्म विश्वास से नहीं विवेक से जन्मता है। जीवंत धर्म विश्वास से नहीं विवेक से जन्मता है। बदलाव बाहर से नहीं अंतर्मन में पनपता है। अपने वक्तव्य के समापन पर यही कहूँगा कि नारी का सम्मान गणतंत्र का सम्मान है, देश का सम्मान है, हर घर परिवार गांव का सम्मान है। इन्हीं शब्दों के साथ गणतंत्र दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।